Hello friends, Ruchika this side, welcome to Hidden Treasure. और थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज किचन में कढ़ी बन रही है। कढ़ी की रेसिपी हर फैमिली की अपनी अलग रेसिपी होती है। इनफैक्ट हर स्टेट की मैं कहूँगी अपनी एक अलग रेसिपी होती है। अगर आप यहाँ महाराष्ट्र में हैं तो यहाँ एक अलग टाइप की कढ़ी बनती है। अगर आप मारवाड़ी कढ़ी खाएंगे तो उसके कुछ अलग फ्लेवर्स होते हैं। अगर आप सिंधी कढ़ी खाएंगे तो उसकी रेसिपी कुछ अलग तरीके से बनती है। वेल, आज मैं पंजाबी कढ़ी बनाने जा रही हूँ। So let's start the recipe and check out the ingredient guys.
तो इस तरह की कढ़ी बनाने के लिए हम सबसे पहले उसके पकौड़े बना के रख लेंगे। पकौड़ों के लिए मैंने एक बाउल में बेसन लिया है और इसमें मैंने नमक, मिर्ची और अजवाइन और हल्दी डाली है और इसको मैं एक घोल की तरह पानी की हेल्प से बना लूँगी। बहुत ज़्यादा पतला मत करिएगा वरना आपका बेसन सारा प्याज को नहीं पकड़ेगा। पानी कम ही रखिएगा। और ये मेरा घोल तैयार है। मैंने इसमें लंबा लंबा प्याज काट के डाला है और साथ में हरा धनिया डालूँगी और ये दो हरी मिर्ची डाली हैं। हरी मिर्ची अपने अकॉर्डिंगली डालिएगा, बट इसमें तीखी हरी मिर्ची अच्छी लगती है तो आप थोड़ा सा तीखा भी इसको बना सकते हो। और ये पकौड़ों का मिक्सचर तैयार है। अब मैंने तेल गरम करने के लिए ऑलरेडी रख दिया था और अब इनके मैं पकौड़े बना लूँगी। अगर आपका बैटर थोड़ा लिक्विडी ज़्यादा हो जाता है, पतला हो जाता है, तो आप उसमें सूखा बेसन डाल के उसको उसी टाइम और गाढ़ा कर सकते हो। और मेरे ये पकौड़े बनके तैयार हो रहे हैं। अगर आप बिना पकौड़ों की कढ़ी बनाना चाहते हो, वैसे तो कढ़ी पकौड़ों के साथ ही अच्छी लगती है, बट इन केस आप पकौड़े अवॉइड करना चाहते हो तो आप नीचे जब अभी हम कढ़ी का मसाला बनाएंगे तो उसमें ऐसे ही लंबा लंबा प्याज काट के डाल सकते हो। और मेरे पकौड़े तैयार हो गए थे। अब मैंने ये ऑयल लिया है और मैं अपनी कढ़ी सरसों के तेल में बनाती हूँ। अब इसमें पहले खड़े मसाले डालेंगे। ये आधी चम्मच राई डाली है और ये साथ में मेथी दाना है। ये जो खड़े मसाले हैं ये कढ़ी को एक्चुअल फ्लेवर्स देते हैं। ये थोड़ा सा मेथी दाना डाला है, अराउंड हाफ टी स्पून ही। बहुत ज़्यादा मेथी दाना मत डालेगा वरना मुंह में वो बाद में कड़वा कड़वा लगता है। और ये हींग है, खड़ी हुई हींग है, ये पाउडर्ड हींग नहीं है। अगर आपके पास पाउडर्ड है तो आप पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। और साथ में ये दो लौंग डाले हैं, इनका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और उसके बाद ये।
ये हरी मिर्ची डाल रही हूँ मैं। ये मेरी मिर्ची तीखी नहीं है इसलिए <laughs> मैंने इतनी सारी डाली है। अगर आपके यहाँ हरी मिर्ची तीखी है तो प्लीज़ कम ही डालिएगा। और ये एक चम्मच लहसुन कद्दूकस करके है, इसमें लहसुन का भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसलिए थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा। और ये एक चम्मच ही अदरक मैंने कद्दूकस करके डाला है। और पहले अब इस मसाले को भून लूँगी। मैंने आपको बताया था अगर आप पकौड़े नहीं डाल रहे हैं तो आप इसमें खड़ा खड़ा प्याज भी डाल सकते हैं, उसका भी कढ़ी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये मसाले मेरे भुन गए हैं, गैस स्लो ही रखिएगा। ये कड़ी पत्ता मैं पहले डालना भूल गई थी तो इसलिए मैं बाद में डाल रही हूँ। वैसे जब राई डालते हैं तो उसके साथ ही कड़ी पत्ता भी डालते हैं। और ये दही का मिक्सचर हम तैयार कर लेंगे। मैंने ये मिक्सचर बिल्कुल एग्जैक्ट रखिएगा, मैं बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट से बनाती हूँ इसको। ये डेढ़ कटोरी मैं दही लेती हूँ, इसमें डेढ़ बड़ा चम्मच ही मैं बेसन का डालती हूँ और बिल्कुल एग्जैक्ट मेजरमेंट से बनाती हूँ मैं। अगर आपकी कढ़ी पतली या गाढ़ी कभी अलग-अलग बनती है वो इसीलिए क्योंकि दही और बेसन का मेजरमेंट नहीं ठीक होता है। और पहले हम इसको अच्छे से फेंट लेंगे ताकि बेसन के जो लम्स हैं वो हट जाएं। ये मैं चर्नर की हेल्प से फेंटूंगी क्योंकि बेसन में लम्स ज़्यादा हैं। आप इसको बेसन को छान भी सकते हो तो भी आपके उसमें लम्स नहीं बनेंगे। बट मैं बीच में पहले दही और बेसन में एक बार चर्नर चला देती हूँ, फिर उसके बाद पानी डाल के फिर उसको चर्नर से ही अच्छे से फेंट लेती हूँ। और मैंने ये इसमें आधा जग के करीब पानी डाला है, अराउंड एक लीटर, अराउंड आधा लीटर के करीब इसमें पानी गया है। और इसको भी अब अच्छे से मिला लेंगे। और ये मेरा मसाला भून के तैयार है। इसमें मैंने थोड़ा सूखा धनिया, खड़ा धनिया डाला है। और ये मसाला मेरा भुन गया है। अब इसमें नमक मिर्ची डालेंगे। आधी चम्मच नमक है, नमक ये कम ही रहेगा बट मैं लास्ट में कढ़ी में टेस्ट करके ऊपर से डालती हूँ। और ये आधी चम्मच ही मिर्ची डाली है, लाल मिर्ची। और ये आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है। गैस स्लो रखिएगा वरना नीचे से मसाला जल जाएगा। और ये आधी चम्मच धनिया पाउडर है। इन सबको सूखे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके ऊपर से मैं अब जो हमने दही का मिक्सचर बनाया हुआ उसको एक बार चम्मच चला लीजिएगा क्योंकि बेसन नीचे बैठ जाता है। वो मैं ऊपर से इसको डाल दूँगी।
और ये फुल पे हम कढ़ी को पहले बॉईल कर लेंगे। फ़र्स्ट बॉईल जब कढ़ी का आता है आपको पता चल जाता है कि आपकी कढ़ी का टेक्सचर क्या आने वाला है। इस मोमेंट पे आप गर्म पानी डाल के कढ़ी को थोड़ा सा गाढ़ा पतला भी कर सकते हो, और अगर आपकी कढ़ी पतली बनी है तो आप उसमें बेसन और दही जल्दी से घोल के डाल भी सकते हो। बट फर्स्ट बॉयल, जैसे मेरा भी ये फर्स्ट बॉयल आया है और मुझे मेरी कढ़ी का टेक्सचर पता चल गया है कि क्या टेक्सचर इसका निकल के आने वाला है। अब इसके बाद मैं गैस स्लो कर दूंगी और कढ़ी को करने के लिए अराउंड आधे घंटे तक छोड़ दूंगी। और ये आधे घंटे बाद मेरी कढ़ी अब अच्छे से पक गई है। अब मैं इसमें तड़का डालूंगी और ये पकौड़े जो मैंने बना के रखे थे अब मैं वो कढ़ी में डाल दूंगी। तड़के की गैस मेरी स्लो ही थी और मैंने ये घी का तड़का लगा रही हूँ इसमें। और इसमें नीचे पहले करी पत्ता डाला, फिर ऊपर से लाल मिर्ची डाली। लाल मिर्ची तोड़ के डालिएगा क्योंकि उसके अंदर का दाना कभी-कभी ऑयल में फट जाता है और उसका छींटा बहुत ज़ोर से उड़ता है। और ये एक चम्मच सांभर पाउडर डालती हूँ मैं, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपने अभी तक नहीं ट्राई किया तो ये ट्राई करिएगा, इससे आपकी कढ़ी को एक डिफरेंट फ्लेवर मिलेगा, बहुत अच्छा। और ये लाल मिर्ची, देगी मिर्ची डाली जिससे उसका तड़के का कलर आएगा। और मैंने ये तड़का कढ़ी के ऊपर डाल दिया है। एज आई ऑलवेज सेड, खाना हम सबसे पहले आँखों से खाते हैं, तो वो आपका फूड देखने में जितना सुंदर लगेगा वो खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी आपके घर वालों को लगेगा। And check out the texture guys, बहुत अच्छा टेक्सचर इस कढ़ी का आया है। अगर आप भी ऐसा टेक्सचर चाहते हो तो as I said stick with the measurements. जो दही और बेसन का प्रपोर्शन है वो हमेशा ध्यान रखिएगा। अगर आप वो याद रखेंगे तो आपकी कढ़ी का भी ऐसा ही टेक्सचर आएगा। और मैंने ये ऊपर से धनिया डाल के इसको गार्निश भी कर दिया है और मेरी कढ़ी सर्व हो गई है, राइस तैयार है and it is ready to eat. If you like the recipe, do hit the like button, comment below and subscribe the channel.